नमस्ते दोस्तों, Geetanjali ki duniya में खूब खूब स्वागत है आपका। आज दोस्तों बनाएँगे आज गेहूं के आटे के चिल्ले पतले पतले और उसका तवा कैसे तैयार करते हैं वो सीखेंगे। उसके लिए देखिए धनिया ले ली है, दो प्याज और चार मिर्च, जिसमें लाल अगर लाल होगी मिर्च या पीली होंगी तो दिखेंगी और उनको आप हटा भी सकते हैं अगर बच्चे खाएंगे। तो इनको महीन महीन कटर से काट लिया। देखिए सब कुछ बिल्कुल महीन महीन हो गया है। अब इनसे आप मिर्चें हटा सकते हैं अगर बच्चे खाएं बनने के बाद भी। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए आटा दो कटोरी ले लिया, गेहूं का आटा है, इसमें मैदा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे। नमक आप स्वाद के अनुसार डालें। मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाला है, छोटे डेढ़ चम्मच। और इसमें एक चम्मच जीरा डाला है। हल्दी डालेंगे आधा चम्मच। पिसी लाल मिर्च नहीं डालेंगे क्योंकि वैसे ही चटपटा हो जाएगा। अगर आप बहुत तीखा खाते हो तो थोड़ी मिर्च डाल लीजिए। और कोई भी दोस्तों मसाला अभी इसमें नहीं पड़ेगा। अब इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको मिला लेंगे, जिससे कि कोई भी गुठले ना पड़े, कोई गांठें ना पड़े। इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएं और इसको घोलते जाएं। इस तरीके से ऐसे घोल लें कि कोई भी गुठले आपको नज़र ना आए, क्योंकि अगर इसमें गुठले होंगे तो फिर चिल्ला बनाने में बहुत दिक्कत होगी। दोस्तों आप आज आप बहुत अच्छे तरीके से बिल्कुल महीन आटे के चिल्ले लोग पसंद तो करते हैं पर बनाना थोड़ा कठिन होता है। अब इसमें ये सारा मसाला डाल देंगे जो काटा था और इसको भी मिला लेंगे। अब इसको थोड़ा सा पतला करेंगे, अभी गाढ़ा दिख रहा है, फेंटना नहीं है, बस अच्छे से मिलाना है। थोड़ा थोड़ा डालते जाएं, थोड़ा थोड़ा मिला लें। दोस्तों अगर आटे के चिल्ले बहुत पतले होते हैं तो बहुत बढ़िया लगते हैं। और दूसरा आप एक स्पेशल trick भी सीखेंगे कि इसका तवा कैसे तैयार करते हैं। अगर एक बार तवा तैयार हो जाए तो आपके चिल्ले सब बढ़िया बढ़िया पतले पतले बनते जाएंगे। तो इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए आधा कप पानी डाल दिया। आप पानी अपने अनुसार डालें कि देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, आप उसी अनुसार पानी डालें। अब चलिए तवा चढ़ाते हैं। गैस जला ली, तवा चढ़ा दिया, थोड़ा सा तेल डाल लिया। देखिए थोड़ा सा तेल डाल के इसको चारों ओर फैला लेंगे। अब इसमें एक मोटा सा, ज़्यादा सा दो चमचे batter डाल के देखिए मोटा सा कर दिया बिल्कुल। ये देखिए ये trick है तवा तैयार करने की। अब इसको मीडियम फ्लेम में धीमे धीमे लो टू मीडियम रखें, बिल्कुल मीडियम भी ना रखें, धीमे से थोड़ा सा तेज़ कर लें बीच में और इसको धीमे धीमे पकने दें। ये देखिए, जिससे कि तवा आपका बिल्कुल तैयार हो जाएगा। उसके आप, उसके बाद आप कितने चिल्ले भी पतले बना सकते हैं और दो तरीके भी आपको सिखाऊंगी चिल्ले बनाने के, जिससे कि कभी भी आपके फटेंगे नहीं, बहुत अच्छे बनेंगे। जिन्होंने कभी भी नहीं बनाया होगा वो भी अच्छे से बना पाएंगे। तो देखिए, आप एक तरीका ये देखिए, ऐसे चारों ओर से batter डालते जाएं और ये बीच में आता जाएगा, थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे फैलाते जाएं। देखिए, अगर आपने कभी भी chilla नहीं बनाया होगा, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे होंगे तो भी आप बहुत अच्छे से बना पाएंगे। ये देखिए बन गया, कुछ भी फैलाना भी नहीं पड़ा और इस तरीके से बन गया। अब इसमें चारों ओर तेल डाल देंगे, कोई भी कुकिंग ऑयल डाल लीजिए जो आपको पसंद हो। अब इसका जो सफ़ेदपन है ये थोड़ा सूखने लगेगा तभी पलटेंगे इसको। और गैस को लो टू मीडियम रखेंगे क्योंकि अंदर तक पकना ज़रूरी है। देखिए सफ़ेदपन बिल्कुल ख़त्म होना चाहिए, आपको दिखा रही मैं उंगली से इस तरीके से। देखिए सफ़ेदपन ख़त्म हो गया। अब इसको ये देखिए दोस्तों, लोहे के तवे पे देखिए कितना बढ़िया chilla ऐसे बन जाएगा। ये देखिए लाल लाल बिल्कुल हो रहा, दोनों साइड से बिल्कुल अच्छा सा सेक लेंगे। देखिए शुरू में मोटा लगता है लेकिन देखिए कितना पतला बना है ये देखिए, क्योंकि पकने के बाद थोड़ा पतला हो जाता है। अब दूसरा chilla दूसरे तरीके से देखिए, जैसे डोसे के batter को फैलाते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से फैल भी रहा है। और अभी आपको लग रहा होगा कि मोटा है, लेकिन ये मोटा नहीं है। देखिएगा पत-, बनने के बाद कितना पतला बनेगा। लेकिन इसको गैस को तेज़ बहुत मत करिएगा, नहीं तो कच्चा कच्चा रह जाएगा, अंदर से अच्छे से पक नहीं पाएगा। धीमे धीमे पकने देंगे तो बहुत अच्छे से पक भी जाएगा और सिक भी अच्छे से जाएगा, कलर भी अच्छा आ जाएगा इसका। ये देखिए धीमे धीमे पक रहा है, इसलिए आपको पूरा वीडियो दिखा रहे हैं क्योंकि ये देखिए देखिए पहले कितना मोटा दिख रहा था और देखिए अब कितना पतला पतला दिख रहा है। ऐसे अलट पलट देंगे। और दोस्तों अगर आपको मेरी trick और तरीका पसंद आया और chilla बनाइए, खाइए, मुझे बताइए कैसा बना। अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। नमस्ते।